मित्रों, नमः संस्कृताय। आप सब अभी लघुसिद्धान्तकौमुदी का अध्ययन कर रहे हैं। इससे पहले लघुसिद्धान्तकौमुदी के अध्ययन में हमने सामान्य रूप से प्रारंभ से नत्वा सरस्वतीम देवीं शुद्धाम गुण्याम करो में हमसे आरंभ करके संज्ञा प्रकरण, अच संधि, हल संधि, यहाँ तीन प्रकरण पढ़ लिए हैं। उसके बाद विसर्ग संधि, यह चौथा प्रकरण आरंभ होता है। इसमें सबसे पहला सूत्र है, सबसे पहला सूत्र आपको मिलेगा विसर्जनीयस्य सह। सूत्र बहुत ही सरल है, आज के जितने भी सूत्र हैं सभी बहुत ही एकदम से सरल हैं। विसर्जनीयस्य सह यानी विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाता है? सा। विसर्जनीय सह या एक ऐसा सूत्र है, यानी उसके अनुसार विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाता है? स। अब इसमें सूत्र में देखिए दो शब्द हैं। सूत्र में देखेंगे केवल कितने शब्द हैं? दो। एक है विसर्जनीयस्य, दूसरा है स। विसर्जनीय से यानी विसर्ग के स्थान पर सह यानी स हो जाता है। इतना इस सूत्र से अर्थ आपको पता चलता है। जिसमें षष्ठी विभक्ति लगी होती है उसके स्थान पर जिसमें प्रथमा लगा होता है वो होता है। ऐसा हम जानते थे ना।
जी।
तो षष्ठी विभक्ति यहाँ लगी है किसमें?
विसर्जन
विसर्जनीयस्य यानी विसर्जनीय के स्थान पर। विसर्जनीय किसे कहते हैं? विसर्ग को कहते हैं। अकुह विसर्जनीय नाम कंठा याद होगा। तो विसर्जनीय किसे कहेंगे? विसर्ग को, यानी उस विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाएगा? स। पर कब हो जाएगा?
सह
सब जगह
जब
वो बाद में
क्या हो?
बाद में खर हो।
खर प्रत्याहार का वर्ण होगा।
तुरंत बाद में आप देखेंगे, इसके पहले कहीं खरवसाने और विसर्जनीय सूत्र होगा, उस सूत्र से खरी की अनुवृत्ति आती है। ठीक, मंडूक प्लुति न्याय से, जैसे मेढक कूदते कूदते चलता है ना, वैसे कहीं कहीं सूत्रों की अनुवृत्तियां भी कूदते कूदते चलती हैं।
जी जी।
अनुवृत्ति भी तीन प्रकार से होती है, सिंहावलोकिताख्यश्च मंडूक प्लुतिरोच गंगा स्रोत इति ख्याता अनुवृत्ति त्रिधामता। मतलब अनुवृत्ति तीन प्रकार की होती है, सिंहावलोकित, मंडूक प्लुति और गंगा स्रोत की तरह।
गंगा स्रोत में लगातार होगा।
सिंहावलोकित मतलब एक सिंह कैसे देखता है, सिंह की दृष्टि की तरह वो अनुवृत्ति होती है। मंडूक प्लुति मतलब मेढक की तरह कूदते कूदते अनुवृत्ति होती है।
और गंगा प्रवास
और गंगा प्रवाह यानी वो चलती ही रहती है अनुवृत्ति, जैसे गंगा प्रवाह होता है ना अविच्छिन्न रूप से, विच्छेद नहीं होता, ऐसा नहीं कि गंगा यहाँ बह रही फिर रुक गई फिर बहने लगी, ऐसा नहीं, वह अनुवृत्ति चलती रहती। ऐसे तीन प्रकार की अनुवृत्ति होती है। उसमें से मंडूक प्लुति यानी कूद के अनुवृत्ति आई है, खरवसाने और विसर्जनीय से खर की अनुवृत्ति यहाँ पर आई है। किसकी अनुवृत्ति आई है? खरी की, खरी की।
ऐसा तो इतना ही अर्थ होगा। खरी विसर्जनीय सह, ये तीन शब्द समझ गए तो हम इस सूत्र को अच्छी तरह से समझ गए। खरी यानी खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो तो। खर प्रत्याहार में कितने वर्ण हैं आप गिन लेंगे तो कुल तेरह वर्ण मिले जाएँगे। हर एक वर्ग का दूसरा वर्ण ख फ छ ठ थ च ट ख फ छ ठ थ इतने ही। फिर हर एक वर्ग का पहला वर्ण च ट त क प और फिर तीनों श स श स तीनों है ना। तो ये ती कुल मिला के तेरह वर्ण, ये तेरह वर्ण जहां होते हैं अगर विसर्ग के तुरंत बाद तो उस विसर्ग के स्थान पर विसर्ग ही नहीं रह जाता, क्या हो जाता है? स। ये इस सूत्र का अर्थ है। यानी क्या होना चाहिए सूत्र का अर्थ सामान्य रूप से हम फिर से यहां ऐसे लिख देते हैं कि पहले क्या हो, पहले हो विसर्ग, विसर्ग के तुरंत बाद में हो क्या? खर। अभी यद्यपि इसका अपवाद आएगा, कुछ अपवाद आएंगे, पर सामान्य रूप से ऐसा जान रखें कि विसर्ग है, विसर्ग के तुरंत बाद खर है, तो विसर्ग के स्थान पर क्या आ जाएगा? यह सामान्य नियम है। विसर्ग बदल जाएगा, उसके स्थान पर क्या आ जाएगा? स। ठीक है, तुरंत बाद में खर होना चाहिए। अब खर में कितने वर्ण हैं मैं ऐसे लिख देता हूं, क ख च छ ट ठ त थ प फ और ये सभी हलंत हैं, ऐसा सबको हलंत मानना है। व्यंजन वर्ण हमेशा हलंत होते हैं। तो अब ये समझ लीजिए इतने वर्ण हैं खर में। मैं हिंदी भाषा के क्रम से लिखा हूं, संस्कृत में ऐसा क्रम है ख फ छ ठ थ च ट त क प स श स, यह है ना, यही खर प्रत्याहार के अंतर्गत आते हैं तेरह वर्ण। तो विसर्ग हो, विसर्ग के तुरंत बाद इन वर्णों में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग के स्थान पे क्या हो जाता है? स। अब सामान्य रूप से आप ये जान के रखिए, अभी तक सामान्य रूप से ये जानिए कि विसर्ग के तुरंत बाद अभी इन चारों वर्णों को रोकने के लिए एक सूत्र आ जाएगा। ये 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 चार वर्ण रहेंगे तो विसर्ग के स्थान पर स नहीं होगा, वो रोकने के लिए अलग सूत्र आएगा। पर सामान्य रूप से एक ऐसा सूत्र आ गया कि खर प्रत्याहार का कोई भी वर्ण हो तो विसर्ग के स्थान पर स हो जाएगा। अभी इन दोनों के लिए रोकने के लिए अलग सूत्र कल आएगा, हम पढ़ेंगे कुपोह कपौच।
ठीक है? कुपोह कपौच।
कपोच।
उसके अनुसार क्या हो जाएगा? जुह्वामूलीय और उपध्मानीय हो जाएगा, स नहीं होगा। तो ये का, ख, प, फ के लिए अलग नियम आएगा। पर और बाकी जो बचे वर्ण, बाकी बचे कितने वर्ण? तेरह में से चार चले गए, बचे नौ। नौ में से इन तीन के लिए और अलग तुरंत अभी बाद में नियम आ रहा है। बचेंगे यही छह। यानी सामान्य रूप से आप ये जान के रखिए निष्कर्ष के रूप में। सामान्य रूप में तो नियम क्या कहता है कि विसर्ग हो, विसर्ग के तुरंत बाद खर प्रत्याहार हो, तो विसर्ग के स्थान पे स हो जाता है, हो जाता है ना।
खर प्रत्याहार। जी।
पर विशेष रूप में आगे के सूत्रों को समझते हुए जब आप निष्कर्ष के रूप में समझेंगे तो क्या समझेंगे कि विसर्ग हो उसके तुरंत बाद ये छह वर्ण हो, कौन कौन? च, छ, ट, ठ, त, थ, तो विसर्ग के स्थान पे स हो जाता है। यह निष्कर्ष है। बाकी बचे ये ये चार हैं तो नहीं होगा, ये तीन है तो इसके लिए तुरंत बाद वाला सूत्र हमें पढ़ना है वा शरी। ठीक है ना, वा शरी। इस विसर्जनीय सूत्र के अंतर्गत कौन सा उदाहरण दिया? केवल यही लिखा होगा खरी।
जी।
खरी लिखा है ना, खरी यानी खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो तो विसर्ग के स्थान पे स हो जाता है। उदाहरण क्या दिया है? विष्णुस्त्राता। देख लेते हैं हम, उसको सिद्ध करके देख लेते हैं, फिर आपको इसको और निष्कर्ष के रूप में बताएंगे। ऐसा है कि वि विष्णु और फिर उसके बाद क्या है? त्राता। विष्णु त्राता। विष्णु मतलब विष्णु भगवान, त्राता मतलब रक्षक हैं। विष्णु भगवान क्या है? रक्षक है ना, विष्णु त्राता। अब ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? देखिए विसर्ग है कि नहीं? विसर्ग है ना, और विसर्ग के तुरंत बाद क्या है?
जी। ता।
विसर्ग के तुरंत बाद जो शब्द है उस
ता जो खर
हाँ खर।
शब्द में पांच वर्ण है, त र आ त आ, है ना।
जी।
तो पांचों वर्णों में से पहला वर्ण कौन सा है? तुरंत बाद, विसर्ग के तुरंत बाद क्या है?
ता।
त।
ता।
त खर प्रत्याहार के अंतर्गत आता है ना,
जी।
जी।
ख फ छ ठ थ च ट त दिख जाएगा।
जी।
तो अगर खर प्रत्याहार का कोई भी वर्ण विसर्ग के तुरंत बाद आता है तो विसर्ग के स्थान पे क्या कर देना है?
स।
आपको विसर्ग हटा देना है, उसके स्थान पे क्या लिख देना है?
और यहाँ स। स।
स आधा ही रहेगा, जोड़ लेंगे क्या हो जाएगा? विष्णुस्त्राता।
विष्णुस्त्राता। ऐसे बन जाएगा ना?
जी।
विष्णुस्त्राता। अब इसको आप देखेंगे और स्पष्टता कि विसर्ग के तुरंत बाद खर प्रत्याहार का कोई भी वर्ण हो तो विसर्ग के स्थान पे आपको क्या करना है? स।
करना
सा करना।
ठीक है?
जी।
विसर्ग के स्थान पे क्या करना है? स।
दंत वाला सा।
दंत वाला स। ठीक है? इसके बाद अब आप देखेंगे आगे। तुरंत और कोई उदाहरण तो नहीं दिया? हरिस्त्राता ले लीजिए। हरि त्राता है। त्राता है तो ता, आता ही है। तो हरिस्ताता दुष्टः थूत करोति। दुष्टः थूत करोति।
इसका अर्थ क्या होगा?
देख लेते हैं, मैं लिखा दे, लिख देता हूँ आप सबके सामने। ऐसे देखेंगे। दुष्टः थूत करोति। दुष्ट मतलब दुष्ट व्यक्ति, थूत करोति मतलब थूकता है। ठीक है?
जी।
दुष्ट व्यक्ति क्या करता है?
थूकता है।
थूकता है। दुष्ट है तभी तो थूकेगा। तो ये देखिए विसर्ग है।
जी।
विसर्ग के तुरंत बाद थ है।
हाँ तात
ख, फ, छ, ठ, थ। दिख रहा है ना?
जी।
जी जी।
विसर्ग में उसके खर प्रत्याहार के अंतर्गत आता है।
जी।
तो विसर्ग के स्थान पे क्या कर देना है आपको?
सा दंत सा।
विसर्ग के स्थान पे क्या कर देना है? स।
सकार।
दंत स कर देंगे, ऐसे जोड़ दीजिए दुष्टस्थूत करोति।
तो यूनिक उदाहरण आ गया सर।
ठीक? दुष्टस्थूत करोति। ऐसे बहुत सारे उदाहरण आप कल्पित कर सकते हैं। विसर्ग हो। विसर्ग के तुरंत बाद अभी जब इस सभी नियमों को हम पढ़ेंगे तो इसका निष्कर्ष आपको बताएँगे। ठीक है? तो अभी दूसरा नियम इसके तुरंत बाद क्या है?
वासर।
वासरी। ये दोनों पढ़ लेते हैं, फिर ये दोनों नियमों का निष्कर्ष बताएँगे आपको। एकदम सरल हो जाने वाला है विसर्ग संधि, यानी आपको लगेगा कि विसर्ग संधि में कुछ नहीं है। दूसरा नियम कौन सा है? वाशरी। ये इसके दो सूत्र बाद वाला सूत्र है। वाशरी विसर्गनीय के बाद अष्टाध्यायी में देखेंगे तो तुरंत बाद शरपरे विसर्जनीय यह होगा और फिर वासरी होगा। देख लीजिए। अष्टाध्यायी में देखेंगे तो ये मिल जाएगा। ये वाशरी कौन से नंबर का सूत्र है?
छत्तीस।
छत्तीस। वो चौंतीस था या छत्तीस है ना?
जी सर
तुरंत तुरंत बाद क्या है? शरपरे विसर्जनीय, है ना?
जी।
और ये है वासरी।
हाँ उसकी अनुवृत्ति इसमें आ रही है।
विसर्जनीय की अनुवृत्ति आ रही है ना?
जी।
अब देखिए क्या है, निष्कर्ष ये है, विसर्ग के स्थान पर विसर्ग के तुरंत बाद शर हो। विसर्ग के तुरंत बाद क्या हो?
स्वर
शर। ठीक? तो विसर्ग के स्थान पर विसर्ग ही रह जाता है विकल्प से। ऐसा वासरी का अर्थ। वासरी क्या है? वृत्ति आप पढ़ेंगे, सरी विसर्गस्य विसर्गो वा।
विसर्ग
लिखा है ना?
जी।
जी।
सरी विसर्गस्य विसर्गो वा। यानी शर प्रत्याहार का तुरंत बाद वर्ण हो तो विसर्ग के स्थान पर विसर्ग ही रह जाता है विकल्प से। विकल्प से विसर्ग के स्थान पे क्या रह जाता है?
विसर्ग।
विसर्ग।
विसर्ग ही रह जाता है। ठीक है ना? तो यहाँ दो दो रूप बनेंगे, यानी विकल्प से विसर्ग ही रह जाएगा। यहाँ पर क्या है? यह सूत्र विसर्ग के स्थान पर स नहीं करता। यह सूत्र क्या करता है? विसर्ग के स्थान पर विसर्ग ही करता है। पर कैसे? विकल्प से। विसर्ग के स्थान पर क्या करता है?
विकल्प।
विसर्ग ही रखता है पर विकल्प से। तो जब यह विसर्ग के स्थान पर विसर्ग ही नहीं रखेगा तो क्या हो जाएगा?
सकार होगा।
सकार
तो खरी विसर्जनीय ससा से जो विसर्जनीय सह नियम हमने पढ़ा है उसके अनुसार विसर्ग के स्थान पर स हो जाए।
तस्
ठीक है ना? तो अभी देखिए वह शरी का अर्थ क्या लिखा है? शरी विसर्गस्य विसर्गो वा।
व
यहाँ पर देख लीजिए विसर्जनीय सर परे विसर्जनीय से विसर्जनीय की अनुवृत्ति आएगी, देख लीजिए, है ना?
जी।
और फिर उसके ऊपर के सूत्र से विसर्जनीय से विसर्जनीय से की अनुवृत्ति आएगी। जो सूत्र हम तुरंत पहले पढ़े हैं अभी विसर्जनीय से सह, उससे विसर्जनीय की अनुवृत्ति आ रही है,
उसकी चौरा चौवन तक अनुवृत्ति।
है ना? तो अब देख लीजिए यही है पूरा सूत्र, विसर्जनीयस्य शरी वा विसर्जनीय, यानी विसर्जनीय से यानी विसर्ग के स्थान पर तुरंत बाद में शर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो तो वा यानी विकल्प से विसर्जनीय यानी विसर्ग ही हो जाता है। ठीक है ना?
जी।
विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाएगा? विसर्ग ही हो जाएगा यदि तुरंत बाद में सर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो तो। उदाहरण क्या दिया है?
हरिसेति
उदाहरण ऐसा होगा, हरि ही प्लस शेते, हरि ही प्लस शेते। ठीक है ना? यहाँ पर अभी अगर आपने इससे तुरंत पहले वाला सूत्र पढ़ा है तो वो याद आएगा, है कि नहीं?
जी।
जी।
तुरंत बाद वाला सूत्र याद आएगा ना?
जी सर।
वह तुरंत बाद वाला सूत्र क्या कहता है?
कि बाद में खर हो।
विसर्ग के तुरंत बाद खर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो तो विसर्ग के स्थान पर स हो जाया करता है, हो जाता है ना?
तुरंत सर। जी।
वह विसर्जनीय से सह यहाँ पर लगेगा।
सर सह से सह की भी अनुवृत्ति इसमें आएगी।
हम्म। नहीं। क्या होता है? प्रश्न अच्छा है आपका कि विसर्जनीय से सह से केवल विसर्जनीय से की ही अनुवृत्ति क्यों आती है, सह की क्यों नहीं आती है?
जी
तो क्या है कि विसर्जनीय से केवल विसर्जनीय से की अनुवृत्ति इसलिए आएगी कि जो विधान होता है वह विधान एक ही सूत्र से होता है। जैसे अब देख लीजिए, किसी सूत्र में एक षष्ठी विभक्ति वाला है, उसके तुरंत बाद वाले सूत्र में फिर से कोई षष्ठी विभक्ति वाला आ गया शब्द, तो पहले सूत्र का षष्ठी विभक्ति वाला खत्म हो जाता है। ठीक, वो क्या कहता है? विसर्ग के स्थान पर स होता है, और ये क्या कह रहा है? विसर्ग के स्थान पर विसर्ग होता है।
अच्छा।
तो स होता है ये बात खत्म हो जाएगी ना, तो इसलिए सह की अनुवृत्ति नहीं आती, प्रथमांत इसमें अनुवृत्त नहीं होगा।
प्रथमांत इसमें नहीं है।
तो ये होगा कि वहाँ स की बात चल रही थी, विसर्ग के स्थान पर स होता है, ये कह रहा है विसर्ग के स्थान पर विसर्ग हो रहा है विकल्प से, इसलिए स की अनुवृत्ति अनुचित नहीं, अनुचित है।
नहीं
तो ठीक है, ये स्पष्ट है। अब क्या होगा, हरि शेते में हरि के तुरंत बाद श है, है ना? हरि के तुरंत बाद क्या है? श। और श खर प्रत्याहार में भी आता है, शर प्रत्याहार में भी आता है। वाशरी क्या कहेगा कि इस विसर्ग के स्थान पर विकल्प से विसर्ग ही रहने दो। ठीक, तो जब विसर्ग ही रहेगा तो ऐसा ही वाला रूप सही हो जाएगा। वाशरी के अनुसार हरि शेते ये रूप सही है। ठीक है ना, हरि शेते स्पष्ट है। और पर जब ये क्या कहता है, ये विसर्ग से, वाह कहता है ना विकल्प से, विकल्प से होता है ना विसर्ग के स्थान पर विसर्ग, तो जब विसर्ग के स्थान पर विसर्ग नहीं होगा तो क्या होगा?
वाह विकल्प। तब सा
तब विसर्जनीय सह लग जाएगा और विसर्ग के स्थान पर स कर देगा। क्या हो जाएगा? ऐसा वाली, ऐसी वाली स्थिति आ जाएगी, हरिस शेते, ऐसा होगा ना, हरिस शेते।
जी।
यहां पर क्या है, विसर्ग के स्थान पे वो वाला सूत्र तो दंत्य सा ही करता है, पर उस दंत्य सा के स्थान पर बदल जाया करता है उसका स्वरूप।
जी।
इसके लिए अगर आपने संधि के नियम में, हल संधि के नियम में स्तोश्चुनाश्चुः और ष्टुनाष्टुः ये दो नियम पढ़े हैं तो आपको स्पष्ट रहेगा।
दंत
स्तोश्चुनाश्चुः क्या कहता है कि दंत्य सा अथवा तवर्ग का, इस स का अथवा तवर्ग का श अथवा चवर्ग के साथ योग हो, तालब श अथवा चवर्ग के साथ यदि योग होगा तो उस दंत्य सा और तवर्ग के स्थान पर तालव्य श और चवर्ग हो जाएगा। ठीक है, अगर दंत यानी विसर्ग के स्थान पर जो स हुआ है उसके तुरंत बाद कोई मूर्धन्य वर्ण है तो वह स मूर्धन्य हो जाएगा।
जी।
अगर तुरंत आगे या पीछे कहीं कोई तालव्य वर्ण है तो वह सा तालव्य हो जाएगा। यहाँ कौन सा वर्ण है? तालव्य है ना? तो ये वाला दंत्य स भी तालव्य स बन जाएगा, सूत्र लगेगा ये वाला स्तोह चुना चुह। ये सूत्र अगर आप नहीं समझे हैं तो हल संधि का पहला पार्ट देख सकते हैं, उसमें आप समझ जाएंगे। जहां से हल संधि शुरू होती है वहां से आप उसको देख के समझ सकते हैं। स्तोह चुनाश्चुह से दंत्य स के स्थान पे तालव्य श हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा? ऐसा वाला हरीश शेते होगा ना, ये जोड़ दिया गया है। तो विकल्प से ये वाला भी बनेगा, दो रूप बने ना। जब विसर्जनीय से सह लगेगा तो ये हरिशेते लगेगा, बनेगा, और जब वासरी लग के विकल्प से विसर्ग ही रह जाएगा तो ये वाला बनेगा। ठीक है। और दूसरा उदाहरण क्या दिया है?
एक ही दिया है।
एक ही उदाहरण दिया, हरिशेते। ठीक है,
हरिसेते हरिस्सेते।
ठीक है, तो इतना हो गया।
बालक चलत
अब इसके बाद अब देख लीजिए वासरी यहां नियम स्पष्ट है।
जी जी।
अब आप निष्कर्ष रूप में समझिए, दोनों सूत्र जो अभी तक हमने पढ़े उन दोनों सूत्रों का निष्कर्ष समझेंगे। वो निष्कर्ष ऐसा है कि विसर्ग हो, पहले क्या हो,
विसर्ग
उसके तुरंत बाद, तुरंत बाद क्या हो, खर यानी क ख च छ ट ठ त थ प और फ, इन वर्णों में इसके सिवाय और ये तीन है स श और स। ये तेरह वर्ण है कुल खर प्रत्याहार के। विसर्ग के तुरंत बाद ये खर प्रत्याहार का कोई भी वर्ण आता है तो विसर्ग के स्थान पर स हो जाता है। ये हम जानते हैं सामान्य नियम से नियम। दूसरा वाला नियम केवल तीन वर्णों के लिए है। दूसरा वाला वासरी, वो क्या कहता है, विसर्ग के तुरंत बाद खर नहीं, अगर शर हो, यानी स श सर जो सूत्र के अंतर्गत जो आते हैं स श स, ये तीनों अगर हो विसर्ग के तुरंत बाद तो क्या हो जाता है, विसर्ग के स्थान पर विकल्प से विसर्ग ही रह जाता है। अर्थ स्पष्ट है, विसर्ग के स्थान पर विकल्प से विसर्ग ही रह जाता है।
तो जब विकल्प से विसर्ग नहीं रह जाएगा तो पहला वाला विसर्जनीय से सह नियम लगेगा। लगेगा ना? तो अगर विसर्ग के तुरंत बाद ये वाला स है तो भी वासरी नियम लगेगा। है कि नहीं?
लगेगा।
जैसे उदाहरण में दे देता हूँ, राम सीता। राम सीताम पश्यति। राम भगवान सीता को देख रहे हैं। है ना? यह भी तुरंत उदाहरण बना है। राम सीताम पश्यति। विसर्ग है। विसर्ग के तुरंत बाद क्या है? स। है ना? विसर्ग के तुरंत बाद स है, यानी ये पहला वाला नियम जो विसर्जनीय से स है, वो नियम लगता है कि नहीं? विसर्ग के स्थान पे स हो जाना चाहिए ना?
जी।
विसर्ग के स्थान पे क्या होना चाहिए? स। तो अब देखिए, ऐसा होता है कि वासरी भी लगेगा।
जी।
वासरी क्या कहेगा? विसर्ग के स्थान पे तुरंत बाद में अगर सर प्रत्याहार का कोई वर्ण हो, यानी इन तीनों में से कोई हो तो विकल्प से विसर्ग ही रह जाता है।
बालका
यानी ये वाला रूप भी सही हो जाएगा। हो जाएगा ना? और अगर जब विसर्ग के स्थान पर विसर्ग ही नहीं रह जाएगा तो क्या हो जाएगा? ऐसा वाला भी हो जाएगा। विसर्जनीय से सह से स होकर राम सीताम पश्यति, ऐसा वाला भी मिलेगा।
जैसे बालका पठत हम लोग लिखते हैं तो वहाँ भी तो सा हो।
ठीक? राम सीताम
पट पश्चात
पश्यति। ठीक है? राम सीताम पश्यति, ये वाला भी सही होगा। वाशरी वाला जब नियम लगेगा तो विसर्ग रह जाएगा और विसर्जनीय से स स हो जाएगा तो ऐसा वाला।
सा जी।
ठीक है? पर अगर विसर्ग के तुरंत बाद शेते वाला स होता, ये वाला होता तो विसर्ग के स्थान पे स तो हुआ, पर उसके साथ साथ तो चुनाचो लग के वो तालव्य हो गया। और अगर ऐसा होता कि मूर्धन्य श होता तुरंत बाद में तो तो ष्टुनाष्टुह लग जाता।
अष्टोष्टनाष्ट
ष्टुनाष्टुह के स्थान कारण क्या हो जाता?
मूर्धन्य
मूर्धन्य स विकल्प से होता।
हाँ टाल
जैसे उदाहरण दिया हुआ है ष्टुनाष्टुह सूत्र में ही एक उदाहरण दिया है। यह हम हटा देते हैं यहाँ पर इतना। राम षष्ठ। यानी एक कोई क्लास है, उसमें छठा व्यक्ति जो बैठा वो राम है। ठीक, राम षष्ठ। विसर्ग के तुरंत बाद क्या है? श। तो विसर्जनीय से सह वाला नियम लगना चाहिए ना?
जी।
विसर्ग के स्थान पे दंत स हो जाना चाहिए।
हो गया। और जब ये वासरी नियम लगेगा तो विसर्ग के स्थान पर विसर्ग ही रह के वाला भी सही होगा, राम षष्ठा भी सही होगा। पर
सर पहले विसर्जनीय स यहाँ लगेगा
हाँ
हाँ।
वो लगने के बाद तब इष्टुनाष्टु लग जाएगा।
हाँ तो विसर्जनीय से सह क्या कहेगा? विसर्ग के स्थान पर स कर दीजिए। कर दिया। रामस षष्ठा। यह हम आपको निष्कर्ष बता रहे हैं।
जी।
रामस षष्ठ। प्रश्न करेंगे लोग कि दंत्य सा ही करता है, ये मूर्धन्य सा कैसे हो गया? तो आपके लिए उससे इसीलिए पहले बता चुके हैं हम आपको ष्टुनाष्टु सूत्र। ष्टुनाष्टु सूत्र क्या कहता है? स अथवा तवर्ग, यानी जो दंत्य वाले हैं ना, दंत्य वर्ण, दांत से जिनका उच्चारण होता है, स तथा द न, ये वर्ण क्या हो जाते हैं? श ट ठ ड ढ हो जाते हैं। यदि उनके तुरंत साथ श ट ठ ड ढ हो तो
मूर्धन्य वाले हो जाते हैं।
मूर्धन्य वाले के साथ होंगे तो मूर्धन्य वाले हो जाते हैं। और यही स तथा द धना जो है, सकार या तवर्ग, यही स तथा द धन श च छ ज झ हो जाते हैं।
ताला
यदि श च छ ज झ के साथ हो तो,
तला तो
है ना, जिनके जिस प्रकार के वर्णों के साथ होते हैं उस प्रकार का रूप ये ले लेते हैं।
जी।
तो ये दंत्य स कैसा रूप ले लेगा? मूर्धन्य स वाला रूप लेगा। ष्टुनाष्टु वाले नियम के अनुसार तो ऐसा वाला रूप बनेगा विकल्प से रामषष्ठ। ठीक है, ये जब विसर्जनीय सह वाला और ष्टुनाष्टु वाला नियम लगेगा तब, और जब ये वाला विसर्जनीय सह वाला नियम को रोक करके सर परे वो वासरी सूत्र से विसर्ग को विसर्ग ही रह जाएगा, तब विसर्ग को जब विसर्ग ही रह जाएगा तो क्या हो जाएगा? वैसा ही बनेगा क्या कहते हैं, मूल रूप राम षष्ठा।
वैसा ही रह जाएगा।
ये स्पष्ट है। तो अब आपको सामान्य रूप से निष्कर्ष ये निकालना है, निष्कर्ष ऐसा ध्यान रखना है कि विसर्ग के तुरंत बाद इन वर्णों में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग के स्थान पे क्या हो जाता है? विसर्ग के स्थान पे स हो जाया करता है। ठीक है, ये इतने वर्ण है तेरह।
जी।
इन तेरह में से इन चारों को आप डिलीट कर सकते हैं। इन चारों को देख लीजिए
काखा प हाँ।
प्रभु जी, यहां ध्यान देंगे तो ये चार को डिलीट कर सकते हैं, इन दोनों को और इन दोनों को,
जी।
बचेंगे ये नौ। यानी अगर तुरंत बाद में ये नौ वर्ण है विसर्ग के तो विसर्जनीय सह नियम लगेगा। इन चारों को हमने डिलीट क्यों किया?
इसमें
क्योंकि इन चारों के लिए विशेष नियम आता है, वो विसर्जनीय से सह को रोक लेता है।
कुप्पो कह पहुँचा।
कुपोह कपौचा, ठीक है? उस नियम के अनुसार कवर्ग और पवर्ग का खर है। कवर्ग और पवर्ग का खर है तो विसर्ग के स्थान पर स नहीं होता। ऐसा विशेष नियम। पहले सभी खर के खर के पहले स के स्थान पे, विसर्ग के स्थान पे स हो जाता है। सभी खर के पहले आने वाले विसर्ग के स्थान पर स हो जाता है, ऐसा नियम बता दिया। पर कवर्ग पवर्ग का खर हो तो उसके पहले आने वाले विसर्ग के स्थान पर जिह्वामूलीय या उपध्मानीय होता है। ऐसा बाद में नियम आएगा तो वहाँ पर वो नियम इन चारों वर्णों को विशेष आरक्षण दे देगा। तो विसर्ग के तुरंत बाद अगर वो चार वर्णों में से कोई वर्ण है, तब विसर्जनीय से सह नहीं लगेगा। बाकी ये बचे नौ वर्णों में से कोई वर्ण है तो विसर्जनीय से सह लगेगा। तो विसर्ग के स्थान पर क्या हो जाएगा? स। सभी जगह होगा ना विसर्ग के तुरंत बाद इन नौ में से कोई है।
जी सर।
पर इन तीनों में से कोई है तो वासरी भी लगेगा। यानी विसर्ग के स्थान पर विकल्प से विसर्ग भी रह जाएगा। है ना?
जी।
अब इतने नियम स्पष्ट हैं।
एकदम
तब विसर्ग के तुरंत बाद अगर अब आप अपने मन में कल्पना कीजिए कि इन नौ वर्णों में से कोई है तो विसर्ग के स्थान पर क्या होगा?
सा।
ठीक है? अगर विसर्ग के स्थान पर सा हो जाएगा, सा के तुरंत बाद ताथा है तो सा वैसे का वैसा बचा रहेगा।
वैसे रहेगा चाचा तो ता।
ठीक? अगर विसर्ग के स्थान पर विसर्ग के तुरंत बाद ताथा है तो विसर्ग के स्थान पर वैसे का वैसे स बचा रह जाएगा,
बना रहेगा।
जो सा हुआ है विसर्जनीय से सह। और विसर्ग के तुरंत बाद अगर ट ठा है,
तो मूर्धन्य सा।
ट ठा है तो विसर्ग के स्थान पर जो स हुआ है उसको स्टुनाष्टु से मूर्धन्य श हो जाएगा। ठीक? रामष्टीकते। ठीक? तो अब इसके बाद विसर्ग के तुरंत बाद अगर च छ है तो विसर्ग के स्थान पर स तो होगा ही विसर्जनीय स से, पर स्तोश्चुनाश्चु नियम के अनुसार से विसर्ग तालव्य दंत स के स्थान पर तालव्य वाला स हो जाएगा।
बाद में तालव्य
हो जाएगा ना?
जैसे बाल रामश्चिनोत
रामश्चिनोति।
बालकश्चलति।
ठीक? अब इसके बाद ये तीनों वर्ण है तो क्या होगा? अगर विसर्ग के तुरंत बाद, विसर्ग के तुरंत बाद क्या है? स, तालव्य श है, तो विसर्ग के स्थान पर विकल्प से विसर्ग ही रहेगा, पर जब विसर्ग नहीं रहेगा तो दंत्य स होगा ही, विसर्जनीय से सह लगेगा ही। विसर्जनीय से स से दंत्य स होकर फिर अगर तालव्य स है तो तालव्य स बन जाएगा, अगर मूर्धन्य स है तो मूर्धन्य स बन जाएगा उस दंत्य स के स्थान पे, और अगर दंत्य स है तो दंत्य स ही रह जाएगा। ठीक है, यह स्पष्ट है।
जी।
तो ऐसी स्थिति यहाँ पूरी तरह से समझनी है।
विसर्ग के बाद कितने वर्ण हैं? अभी वर्ण कुल कितने हैं? वर्ण कुल कितने हैं?
तेरह।
तैता बयालीस। जो संस्कृत के कुल बयालीस वर्ण हैं, उन सभी वर्णों में हमें जानना है। विसर्ग के तुरंत बाद कौन सा वर्ण हो तो क्या होता है? अब नौ वर्णों में हम जान गए। ठीक है?
जी।
नौ वर्णों में अच्छे से जान गए हैं कि विसर्ग के तुरंत बाद इन नौ वर्णों में से कोई भी वर्ण है तो विसर्ग के स्थान पर स होता है, फिर बाद में उसका रूप परिवर्तित होता रहता है। अगर तालव्य कोई वर्ण है तो वो तालव्य श हो जाता है, मूर्धन्य कोई वर्ण है तो वो मूर्धन्य श हो जाता है। स्पष्ट है ना? तो ये नौ वर्णों में आपको स्पष्ट ध्यान रखना है। दो सूत्र हमने देखे, विसर्जनीय सह और व शरी। ठीक है? अब ये जो विसर्ग के स्थान पर स होता है, उसके बाद कुछ और हो जाता है। वो एक नियम है, सामान्य नियम है। उस नियम को हम एक देख लेंगे। बहुत ही सरल नियम है। वो कहता है किसी भी शब्द का अंतिम वर्ण यदि स अथवा सजुष हो तो उसके स्थान पर देख लीजिए। ऐसा सूत्र, स सजु शो रुह, स सजुषो रुह। सूत्र में दो शब्द हैं,
सा सुजी
स सजुषोह रुह। ऐसा संधि विच्छेद क्या होगा? संधि विच्छेद करेंगे तो यहाँ विसर्ग आ जाएगा। संधि के कारण ही विसर्ग का लोप हो गया है। वो कैसे हुआ है वो भी समझेंगे हम बाद में। ठीक? ससजसो रुह, ससजसोह रुह, द्विवचन है। कौन सा? षष्ठी विभक्ति का द्विवचन। स च सजुश्च इति ससजुषौ, तयोः ससजुषोः। ठीक है? स और सजुष इन दोनों का, इन दोनों के स्थान पर, स और सजुष इन दोनों के स्थान पर रू हो जाता है। सूत्र का अर्थ है, जो प्रथमा विभक्ति में है वो होता है, जो षष्ठी विभक्ति में है उसके स्थान पर। तो यहाँ षष्ठी विभक्ति में क्या है? स और सजुष दोनों है ना? स और सजुष, इन दोनों के स्थान पर क्या होगा? रू हो जाएगा। तो स मान लीजिए है, स के स्थान पे तो आप रू कर देंगे। सजुष है तो क्या पूरे सजुष को रू करेंगे?
नहीं केवल सा को करेंगे।
सजुष का जो अंतिम वर्ण है, अलोन्त्य से कहेगा कि षष्ठी निर्दिष्ट अगर कोई आदेश हो रहा है और कई अल वर्णों के स्थान पर वह आदेश किया जा रहा है तो वह केवल अंतिम वर्ण के स्थान पर होगा। षष्ठी निर्दिष्टोन्तस्याल आदेश स्यात्। अलोन्त्य से पढ़ा था ना?
जी।
तो ससजुषोह में षष्ठी लगा है कि नहीं? षष्ठी निर्देश के द्वारा आदेश हो रहा है कि नहीं? तो अगर षष्ठी निर्देश के द्वारा कोई आदेश होता है तो वह केवल अंतिम वर्ण के स्थान पर होता है। तो सजुष पूरे सजुष के स्थान पर रू नहीं होगा, अपितु मूर्धन्य श के स्थान पे रू हो जाएगा। तो सूत्र का आप संक्षेप में सरल अर्थ यह होगा कि किसी भी शब्द के अंत में आने वाले स के स्थान पर तथा सजुष के मूर्धन्य श के स्थान पर रू हो जाता है। ठीक है? इतना ही अर्थ है। किसी भी शब्द के अंत में आने वाले स के स्थान पर तथा सजुष के अंत में आने वाले मूर्धन्य श के स्थान पर रू हो जाया करता है। बस इतना ही अर्थ है। तुरंत बाद में क्या वर्ण हो, ये कोई शर्त नहीं है। यानी ये स अथवा सजुष सजुष तो एक शब्द है ही तो सजुष का अंतिम वर्ण जो श है उसके स्थान पे रू होगा। पर और भी किसी शब्द का अंतिम वर्ण अगर दंत्य स आता है तो उसके स्थान पर भी रू हो जाएगा। इतना ही अर्थ है। उदाहरण क्या दिया है? इसमें कोई उदाहरण नहीं दिया होगा। इसके बाद जब सूत्र रूप प्रकरण का शुरू होगा, अतो रोर प्लुताद प्लुते हशीच इत्यादि सूत्र जब हम आगे पढ़ेंगे तो उस रू को क्या करना है वो हम स्पष्टता जानेंगे। सामान्य रूप से, सामान्य रूप से अभी तक हम क्या समझे कि विसर्ग के स्थान पर स हो जाया करता है, वह स उस शब्द का अंतिम वर्ण होता है, क्योंकि विसर्ग भी शब्द का अंतिम में ही होता है ना तो विसर्ग के स्थान पर जो स हुआ है वह स भी शब्द का अंतिम वर्ण होगा। उस स के स्थान पर कभी कभी रू भी हो जाया करता है। क्या हो जाया करता है? स के तुरंत, स के स्थान पर रू भी हो जाया करता है। यह सामान्य नियम है। इस सामान्य नियम को ध्यान रखना है। स के स्थान पर क्या हो जाएगा? कभी कभी रू भी हो जाया करता है। कहाँ होगा वो विशेष नियम विस्तार से जानेंगे। तो अभी आज के व्याख्यान में इतना ही रखते हैं। कल इस सूत्र को हम रिवाइज करते हुए आगे इस रू को क्या करना है वो भी समझेंगे और फिर उसके साथ साथ अतो रो प्लुताद प्लुते हसीचा इत्यादि सूत्रों को भी देखेंगे। अस्तु, पूरा पाठ देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।